The Art of People डेव करपिन द्वारा लिखी किताब है यहां 11 आसान टिप्स दिये गए हैं जिनकी मदद से आप एक अच्छा इंसान बनने की कला में महारत हासिल कर सकते हैं यह बहुत ही आसान टिप्स हैं जिन्हें हम अकसर मिस कर देते हैं लेकिन यही चोटी-चोटी बातें हमें औरों से अलग बनाती हैं अपने आप को बेहतर समझने के लिए एक अच्छा श्रोता बनने के लिए दूसरों को प्रेरित करने के लिए उन्हें वांटेड महसूस कराने के लिए एक नेता की तरह उनका नेत्रित्व करने अपनी तरफ आकर्शित करना चाहते हैं, क्या आप लोगों को influence करना चाहते हैं, क्या आप चाहते हैं कि पूरी दुनिया आपकी दीवानी हो, क्या आप चाहते हैं कि सब आपको follow करें और आपकी हर बात को मानें, तो आज की summary आपके बहुत काम आने वाली है, क्योंकि आज हम एक ऐसे art के बारे में बात करने वाले हैं, जो दुनिया के सबसे सफल लोगों में पाई जाती हैं, कैसे वो लोगों को handle करते हैं, कैसे वो लोगों से बात करते हैं, कैसे वो लोगों को impress कर जाते हैं, ये सब आप इस summary में जानने वाले हैं, यहां तक कि ये भी कहा गया है, क कि अगर अपने डेल कार्णिगी की How to Win Friends and Influence People नहीं पड़ी है तो भी कोई बात नहीं आपको इस Book Summary का Link Description में मिल जाएगा आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी किताब की जो हमें एक बेहतर इनसान बनने की कला को Master करना सिखाने वाली है हम बात कर रहे हैं The Art of People किताब की ये किताब डेव करपन की लिखी हुई एक ऐसी गाइडलाइन है जो बताती है कि अपनी लाइफ के कुछ सबसे महत्वपूर्ण लोगो और रिलेशन्स को कैसे मैनेज किया जाए लोग हमारी लाइफ में मैटर करते हैं और वो लोग आपकी जाब, करियर, लाइफ और रिलेशन्शिप्स के मैनेजमेंट में या किसी भी चीज से ज्यादा एहमियत रखते हैं इस किताब में लोगों को समझने के लिए बहतर रिष्टे बनाने के लिए और रिष्टों का ज्यादा से ज्यादा फाइदा लेने के लिए ग्यारा आसान टिप्स बताए गए हैं तो चलिए समरी को शुरू करते हैं और इन ग्यारा टिप्स के बारे में डिटेल में बात करते हैं अध्याए एक, खुद को और दूसरों को समझने का गोल बनाए आपको जल्द आक्शन लेने चाहिए और जितना जल्दी पॉसिबल हो आपको खुद को समझने की कोशिश करना होगा हर कोई अलग-अलग कैटिग्रीज में आता है और दूसरे को समझने से पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि आप कहां फिट होते हैं ये समझना भी बहुत महतवपूर्ण होता है कि आप लोगों के साथ कैसे इंट्रेक्ट करते हैं और दूसरे के साथ आपके समबंध कैसे हैं चाहे आप किसी को पसंद न करते हो लेकिन फिर भी आप उन्हें अपनी लाइफ में अज़स्ट करने की क्षमता को रखते ही है किसी भी इनसान की गहरी समझ होना बहुत फाइदे मंध होता है फिर चाहे आप उसे पसंद करते हो या नहीं आपको एक चैलेंज लेना चाहिए जिसमें आपको तीन लोगों को इमेजन करना चाहिए जिनकी कंपनी आप स्पेशली पसंद नहीं करते हैं उनके पास जाएं और उन्हें कॉफी के लिए इन्वाइट करें और जब आप उनसे मिले तो हमें उनको अच्छे से समझने के लिए उनके साथ टाइम स्पेंड करें और जाने कि उन्हें क्या पसंद है हो सकता है आप पहले के तुलना में उन्हें और भी ज्यादा ना पसंद करने लगे लेकिन अब आप पहले से बेहतर समझ पाएंगे इसका मतलब यह है कि आपके पास उनके साथ फाइदेमंद संबंध बनाने का कम से कम एक मौका होगा यह लॉजिकल बात है कि आप अपने दोस्तों को उस इनसान से बेहतर जानते हैं जिनसे आप ठीक अब भी मिले हैं लेकिन फिर भी यहां कुछ ऐसे टिप्स हैं जिनका इस्तिमाल करके हम किसी भी इनसान से मिलते समय अपने प्रोसेस को स्पीड अप कर सकते हैं और उन्हें बेहतर समझ सकते हैं आम तौर पर आप क्या करते हैं या आप कहां रहते हैं ये सब पूछने की बजाए कुछ ऐसे सवालों पर फोकस करें जैसे नंबर वन आपको क्या लगता है कि आपकी प्रोफेशनल लाइफ में सबसे रोमांचक चीज कौन सी है नंबर टू और आपकी निजी जिन्दगी में इस समय आपको सबसे ज्यादा क्या उतसाहित करता है नंबर थ्री या अगर पैसे का कोई इश्यू नहीं होता तो क्या आप कुछ अलग कर रहे होते नंबर फोर या आज से पांच साल बाद आप खुद को क्या करते हुए देखते हैं नंबर फाइव क्या आपका कोई पसंदीदा चैरिटी ग्रूप है अगर है तो आपने उने ही क्यों चुना नंबर सिक्स आपके लिए रोल मॉडल कौन है और क्यों नंबर सेवन आपकी जिंदगी में आपके लिए कौन ज्यादा प्रभावशाली रहा नंबर एट और क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके पसंदीदा शिक्षक आपके बारे में क्या कहेंगे ये सवाल सिर्फ चुप्पी नहीं तोड़ते बलकि यह लोगों को उस बारे में बात करने के लिए मनाते हैं जो असल में माइने रखती है जो चीजें उनकी personalities, उनकी values, उनके पसंद, उनकी उम्मीदें, उनके passions के बारे में पता लगती हैं इंट्रिस्टिंग मत बनिये बलकि दूसरे में interested बनिये और ये बात तो सच है कि लोग अपने बारे में बात करना पसंद करते हैं ये एक fact है और ये कभी change होने वाला नहीं है असल में ऐसा है कि जब भी आप किसी से बात कर रहे होते हैं तो ज्यादातर किसी और की बात सुनने के बजाए अपने बारे में बात करना पसंद करते हैं। तो वो जो कुछ भी कहते हैं, आपके पास उसे उपयोग करने का मौका होता है। सुने और जागरूक रहें और लोगों के बारे में सीखना और समझना शुरू करें। Listening यानि की लोगों को सुनना जितना हम सोचते हैं उससे बहुत ज्यादा हार्ड होती है और ज्यादातर हम passive listening करते हैं। हम ज्यादातर अपने बारे में बात करने के चांस देखते रहते हैं। लेकिन इसके बजाए हमें active सुनने की आदत को अपनाने की ज़रूरत है। और सही मायने में हमें इस बात की फिक्र करनी चाहिए कि दूसरा इंसान क्या कह रहा है। इसमें आपका focus और practice दोनों लगेंगे, लेकिन ये आपके रिष्टों को मजबूत करेगा। याद रखिए कि लोग आपकी परवाह से ज्यादा अपनी देख भाल करना पसंद करते हैं। लोग अपने बारे में बात करना चाहते हैं और लोगों को सुनने और उन्हें बोलने देने से आप business में और सभी human relations में लोगों का दिल जीत सकते हैं। दूसरी चीज जिसकी इंसान चाह रखता है वो है connection। अक्सर लोग अकेले होते हैं और अपने आपको असहाई और अलग महसूस करते हैं और इस gap को भरने के लिए लोगों के साथ connection की तलाश करते हैं। और यही वज़ा है कि लोगों को सुनना और उनसे connect करना बहुत जरूरी होता है और ऐसा करने से आप उनके moves को बेहतर कर पाएंगे, समझ पाएंगे और उनके अकेलेपन को कम करने में उनकी मदद करेंगे। इसके साथ साथ आप खुद को उससे बेहतर पाएंगे और उन पर अपना अच्छा impression डालेंगे। लेकिन इसे करने के लिए आपको authentic और loyal होने की जरूरत है। आप selfish target के लिए ऐसा नहीं कर सकते। और यह बहुत जरूरी है कि आप relations develop कर रहे हैं क्योंकि आप दोनों के लिए यह बहुत अच्छी चीज है। इसे अलग दिखने में मदद कर सकते हैं। ज्यादातर लोग इसे अनावश्यक या एक ऐसी चीज मानेंगे जो असल में काम नहीं करती है। लेकिन कोशिश करने में कोई समस्या भी नहीं है। आपको ध्यान आकरशित करने वाले कपड़े पहनने चाहिए। कुछ ऐसा जो स समभावित रूप से बातचीत शुरू करने वाला हो। शाइनिंग कपड़े या जूते और स्कार्फ या टाई ये सब करने पर फोकस करें। कुछ ऐसा जिसे लोग नोटिस करें और आप से बात करने के लिए एकसाइटेड हो। लिंक्डिन सबसे महत्वपूर्ण सोशल न अपने स्कूल, शिक्षा, संगठन जिसका आप हिस्सा रह चुके हैं। ग्रूप जिनके आप सदस्य रह चुके हैं, उनकी डीटिरल्स एड करें। यहां महत्वपूर्ण है कि कुछ भी छोड़धा न जाए। क्योंकि जितना ज्यादा मैटर आपकी प्रोफाइल पर उले पर्टिसिपेट किया है। ऐसा करने से आपकी सेकंड डिगरी कनेक्शन अबिलिटी जल्दी से इंप्रूव हो जाएगी। अगर कोई ऐसा इंसान है जिन्हें आप विशेश रूप से पसंद करते हैं, तो उन्हें लिंक्डिन पर सर्च करें और एक आपसी संबंध को हैं और उमीद है कि आप एक मीटिंग फिक्स कर लेंगे। अपना एक पर्सनल एडवाइजरी बोर्ड तयार करें, इसमें 7 से 11 लोग जुड सकते हैं। आपका एडवाइजरी बोर्ड आपको अपने पहले से तय गोल तक पहुँचने में मदद करता है। इसमें सही लोगो को चुनना है और ये समझना बहुत जरूरी है कि आपके टार्गेट तक पहुँचने के लिए कौन कितना मददगार होगा। आपके बोर्ड में कम से कम 50% लोग ऐसे होने चाहिए जिन्हें आप पहले से ही जानते हों। कम से कम ऐसे लोग हों जिनसे आप कभी ना मिले हों लेकिन आपके आपसी संबंध हों। एक बार अपने ये तै कर लिया कि आपके एडवाइजरी बोर्ड में कौन होना चाहिए तब आप उन्हें इन्वाइट करें और सेट करें कि आप कब और कैसे उनसे रेगुलरली मीटिंग फॉलो करेंगे। इस किताब के लेखक करपन, slow hiring और first firing पर विश्वास करते हैं। ये सिधान्त, professional और व्यक्तिगत दोनों संबंधों के लिए है। आप अपनी जिंदगी में उन लोगों के बारे में सोचने के लिए समय दें, जिन्हें आपने जल्दी में hire कर लिया है। लेकिन आपका मकसद को पूरा नहीं कर रहे ऐसे लोगों को अलग कर देना चाहिए और जाने देना चाहिए। अपने दोस्त, कर्मचारी और जान पहचान के लोगों पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। दूसरी तरफ आपको slow hiring करने की जरूरत है। जल्दबाजी में लोगों के साथ intense relationship मत बनाईए जब तक आप ये जान न लें कि आपका ये फैसला सही है या नहीं। अपना समय ले और कोई commitment करने से पहले एक दूसरे को अच्छे से जान लें और ये बात professional और personal दोनों relationships के लिए होती है। आप लोगों को अपने inner circle में लाने से पहले अपना समय ले लेकिन जब भी आपको लगे कि वो गलत है तो उन्हें बाहर निकालने से डरें भी नहीं। इंसान होने का एक हिस्सा ये भी है कि उसे पसंद करने की जरूरत है। आपकी हमेशा सब के सामने एक अच्छे इंसान बनने की तमन्ना आपको long term में नुकसान पनहुचा सकती है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपक की मदद काफी लेते हैं पर असल में आपको रिटर्न में कुछ भी नहीं देते हैं और ऐसे लोगों को आपको हमेशा उपेक्षा करना चाहिए। वहीं। दूसरी तरफ हम सभी बिजी रहते हैं और जैदातर लोगों को अपना सारा समय देने का रिस्क नहीं ले पाते कभी-कभी जब आप किसी की दी गई वैल्यू के बारे में अनिश्चित होते हैं तो आप उन्हें बिना कोई चांस दिये बाहर निकल देते हैं। हलाकि ये आपके पक्ष में काम कर सकता है लेकिन कभी-कभी आप कीमती चांस को मिस कर सकते हैं। लोगों को अपना समय कमिट करने से पहले और उन्हें निकालने से पहले उनके बारे में और रिष्टों के बारे में समझने के लिए समय निकाले। अध्याय तीन दूसरों को पढ़ना सीखे। हमने पहले से ही दूसरों को सुनने की अहमियत पर बात की है। लेकिन यह समझना आवश्यक है कि सुनना के के लिए एक जागरूकता की जरूरत है कि वो क्या कह रहे हैं और इसका क्या मतलब है इस बात पर फोकस करें कि उनके लिए क्या जरूरी है और क्यों किसी भी क्षण में सुनने का मतलब है इस बात की देख भाल करना कि सामने वाला इंसान क्या कह रहा है सुनना बहुत ही ज्या अक्सर लोग अपनी बातों का मतलब समझने के लिए बहुत सारे नौन वर्बल संकेतों और इशारों का उपयोग करते हैं। हम आपके साथ एक लिस्ट शेयर करते हैं, जिसमें ये बताया गया है कि आपको किन बातों पर ध्यान देना चाहिए। जैसे नमबर वन, लोगों के चेहरे के भाव, मुसकान, छड़ी हुई आइब्राउज या माथे की लकीरों पर ज्यादा तर ध्यान करें। नमबर तू, दूसरा, क्या उनके पॉस्टर चेंज हो जाते हैं? उनकी फिजिकल एक्टिविटीज पर ध्यान करें कि वो लोग कमफर्टबल लग रहे हैं या नहीं। नमबर तू, तीसरा, अक्सर लोग हाथ से बात करते हैं जैसे वेव करके, पॉइंट करके या एनिमेटेट बोल के तो इस बात पर ध्यान दें। नमबर फॉर, अगला अपने आई कॉंटेक्ट को मेंटेन रखें और ये भी देखें कि सामने वाला भी आई कॉंटेक्ट मेंटेन कर रहा है या नहीं। नमबर फाइव, फिजिकल स्पेस पर भी ध्यान करें जिसे आप इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे क्या आप पास हैं या दूर। एस स्पेस आपको इंटिमिसी, निकटता, गुस्सा और दूरी के संकेत भेजते रहते हैं। नमबर सिक्स, इस पॉइंट पर भी ध्यान दें कि कौन कैसी बात कर रहा है। उनकी टोन को सुनिए, क्या टोन चेंज हो रही है और ये क्या कह रही है। नमबर सेवन, लोगों से अपने संबंध सुधारने के लिए मिररिंग का उपयोग करें। लेकिन ये भी महत्वपूर्ण है कि आप जो भी कर रहे हैं, वो ऑथेंटिक होना चाहिए। आप उस चिज़ को रिपीट नहीं कर सकते जो आपने बिना सिंसेरिटी के सुनी है। जैसे ही आप मिररिंग की प्रैक्टिस करते हैं और उसमें अच्छे हो जाते हैं तो आप लोगों को सुनने में मदद करेंगे और लोग आपको इसके लिए प्यार भी करेंगे। याद रखना जरूरी है कि वैलिडेशन और किसी बात से सहमत होना एक बात नहीं है। वैलिडेशन के लिए आपको दूसरे व्यक्ति को यह दिखाने की जरूरत है कि आप वास्तव में उनकी परवाह करते हैं और वे क्या कह रहे हैं। आपको ये शो करने की जरूरत है कि आप उन्हें समझते हैं। जब आप पहली बार किसी से मिलते हैं, तो सबसे महत्वपूर्ण सवाल जो आप उनसे पूछ सकते हैं, वो ये है कि मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ, ऐसा पूछ कर आप दूसरे इनसान को मदद मांगने का मौका दे रहे हैं, ऐसे करने से वो आपको सराहेंगे और आपसे connected feel करेंगे ये सब उन्हें return में आपकी मदद करने के लिए भी inspire करेगा हो सकता है कि कुछ मामलों में आपकी मदद को reject कर दिया जाए और ऐसा होगा क्योंकि वो नहीं जानते कि आप उनकी मदद कैसे कर सकते हैं लेकिन ऐसी स्थितियों में आपका offer फायदे मंद होगा क्योंकि भले ही वो आपकी मदद न लें लेकिन वो फिर भी offer को सराहेंगे ज्यदातार सभी के पास एक online उपस्थिती है और हमारे लिए वास्तविक जीवन और अपनी online उपस्थिती में authentic बने रहना बहुत महत्वपूर्ण है ये महत्वपूर्ण है कि आपकी online personality अलग नहीं होनी चाहिए नहीं तो इसे लोग समझेंगे कि आप नकली है इसके साथ साथ आपका कमजोर होना भी बहुत जरूरी है ऐसा करके आप अपने आपको किसी और के लिए open कर रहे हैं और वो आपसे एक गहरा connection फील करेंगे वो आपसे और आपकी vulnerability से बहतर संबंधित हो पाएंगे और ये एक नया connection स्थापित करने में बहुत ज्यादा शक्तिशाली सबित हो सकता है इसलिए रोने से डरे नहीं यहाँ एक golden rule है जिस rule को हम सिख कर बड़े हुए है और वो rule ये है कि दुसरों के साथ वेसा ही करो जैसा आप अपने साथ होते हुए देखना चाहते हैं ये एक ऐसी चीज है जिसे हम पहले से सुन चूके हैं और जिसे कई बार कहा भी गया है लेकिन फिर भी इस rule के साथ कुछ basic कमजोरी भी है और वो ये है कि यहाँ हर कोई अलग है कुछ निश्चित शर्तों में आप एक तरह से treat किया जाना पसंद करेंगे लेकिन उसी condition में किसी और को बहुत अलग तरह के treatment की जरूरत होगी context समझना भी उतना ही important है जितना लोगों को समझना है इसलिए हम, हमें इस नियम के बदले version के साथ जीना चाहिए जो ये कहता है कि दुसरों के साथ वैसा ही करें जैसा वो अपने साथ करवाना चाहते हैं अध्याए 5 लोगों को प्रभावित करने पर ध्यान दे आप वाकई में प्रभावशाली होना चाहते हैं आप लोगों को अपने विचारों के साथ चलने के लिए प्रेरित करना चाहते हैं, इसको करने के कुछ तारिके भी हैं, जैसे, कुछ लाइन्स का उपयोग, ना करें, जैसे मेरे पास एक आइडिया है, कभी भी, मैं शब्द का उपयोग ना करें, 2. हाला कि आपको अपने विचार और परिणाम की दिशा में दूसरे को सही डिरेक्शन देना चाहिए, लेकिन ज्यादा क्लियर भी ना दिखाईए, उन्हें गैप भरने दें, 3. आप जो चाहते हैं, उसका उल्टा समझाने की कोशिश करें, इस विकल्प के मुद्दों को पहचाने और उमीद है कि दूसरे आपके विचार को पकड़ पाएंगे, 4. अगर दूसरे आपके विचारों को मेंशन करते हैं, चाहे उससे मिलता जुलता या एकदम सठीक, उससे सहमती जताए और प्रोटसाहित करें, 5. आप उन्हें वैकल्पिक प्रस्तुत कर सकते हैं, यदि वे आपके विचारों के साथ मेल नहीं खाते हैं, वे सुझाव देते हैं कि आप उनके विचारों को सुनने के लिए तयार हैं, लेकिन आपको भी इसे और बेहतर बनाने के लिए कुछ तरीके भी है, आपको असल म को एक मील दूर से समझ जाता है, और किसी को भी कोई चीज सेल किया जाना पसंद नहीं होता, ऐसे मामले में कहानी सुनाना एक बहतर विकल्प है, कहानिया, इंसान को भावनात्मक स्तर पर आपके साथ कनेक्ट करती है, एक सेल्स पिच के बजाए, स्टोरी टेलिंग से प्र कब सुनना है, ये माइने नहीं करता कि आपको किस से क्या कहना है, क्या ओफर देना है, क्या सेल करना है, या क्या ट्रस्ट दिलाना है, ये हमेशा एफेक्टिव होता है, कि आप अगले इंसान को अच्छा और सही सवाल पूछ कर उसमें असली ऑथेंटिक रुची दिखाए आखिर में आपको अपने आइडियाज या प्राड़क्ट्स को शेर करने के लिए अगर आपने ठीक से तैयारी की है, तो आपका विचार प्रस्तुत करना सरल हो जाता है, जब तक आप वह नहीं पूछते जो आपको चाहिए, तब तक आप वह नहीं प्राप्त कर सकते जो आप चाहते हैं, लोग नहीं सुनने से डरते हैं, लेकिन आपको प्रश्न पूछना अत्यंत महत्वपूर्ण है, चाहे ये किसी भी बारे में हो, लेकिन अगर आप पूछ ही नहीं रहे हैं, तो डिफॉल्ट रूप से उत्तर देने के लिए एक नहीं ही होगा, इसलिए डर को बदले, किसी और की मानसिक्ता के बदलने तक प्रतीक्षा करने से बहतर है, होश्यार बनना फायदेमंद हो सकता है, जब तक आप विनम्र और ऑथेंटिक हैं, सोशल मीडिया पर अपनी उपलब्धियों को शेयर करते समय आपको डरना नहीं चाहिए, इसके साथ साथ आप ऑथेंटिक और रियल बनने की कोशिश करें, लोग आपको आखिरी में जज करेंगे ही, इसे सुनिश्चित करें, कि जो आपने कहा है उस पर आप स्टेंड करें, दूसरी चीज जो आपको सोशल मीडिया पर करनी चाहिए, वो है दूसरों की सच्ची तारीफ, अगर को दूसरों के साथ अपना टाइम स्पेंड करने को मैनेज करना बहुत महत्वपूर्ण है, बहतर लोगों के साथ अपना टाइम मैनेजमेंट बनाए रखने के लिए कुछ सुझाव हैं, जैसे, पिछले तीन चार सपताह के अपने कैलेंडर को देखें, आपने अलग-अलग अपने साथ जो समय बिताया है, उसे पहचाने, अपने आप से पूछे कि जिस तरह आपने अपने समय को प्राथमिक्ता दी थी, क्या आप उससे खुश हैं? कम महत्वपूर्ण काम और बातचीत को सीमित करने का गोल बनाएं, जिससे आप उन लोगों पर फोकस कर सकें, जो इंपॉर्टन्ट है, एक ऐसा सिस्टम विक्सित, करें जो आपके लिए काम करता हो, अपनी जिन्दगी के जरूरी इंसान से नियमित रूप से मिलते हैं, जिनके साथ आप अपना ज्यादा समय बिताना चाहते हैं, ऐसा एक महीने तक रेगुलर जारी रखें, पहले इस सिस सिस्टम को पर रखें, और देखें कि क्या ये काम कर रहा है? क्या आप अपने समय को सही इंसान के साथ खर्च करने में प्राथमिक्ता दे रहे हैं? अध्याय साथ, खुद एक शिक्षक बने, दुसरों को बताना कि कोई काम कैसे होता है और खुद वो काम करके देखने में बहुत फर्क है, ये मैटर नहीं करता कि आपके छात्र कौन है, लेकिन चीजों को खुद करके दिखाना लॉंग टर्म में फायदेमंद होता है, एक अच्छा शिक्षक बनने, के लिए आपको सब्र का अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि जो लोग सब्र करते हैं, वो किसी को भी, किसी भी चीज के बारे में सिखा सकते हैं, आपको हर एक स्टेप को समझने के लिए और दूसरे को सिखाने के लिए समय निकालना होगा, सब्र र ये याद रखना important है, कि दो लोग एक जैसे नहीं हो सकते, और आपकी ताकत किसी और से अलग हो सकती है, किसी को कुछ नया सिखाने का target रखते समय, ये न समझे कि वो आपके जैसे ही है, पहले उनकी ताकत को पहचाने और उन्हें समझे, अपनी शिक्षन क्षमताओं को बह पहचाने जिन्हें आप किसी दूसरे तरीके से अपने प्रभाव में ला सकते हैं, दो, अपने कुछ पसंदीदा स्कूल टीचर्स को याद करें, याद करें कि उनकी टीचिंग्स आपके लिए कितने फायदे थे और उन्होंने आपकी performance पर कैसे असर डाला, तीन अपने notes प Manager के रूप में ये जरूरी है कि दूसरे को goals की शक्ती और accountability participation के बारे में सिखाया जाए, लोगों को track पर रखने के लिए उन्हें एक loyal partner खोजने के लिए प्रेरित करें, उनके accountability partners को उनके साथ मिलकर smart goals set करने, न, चाहिए, सब को अपने partner के साथ week में कम से काम एक बार जरूर मिलना चाहिए, अध्याए आठ, नेता बने team में कोई मैं नहीं होता, बलकि नेतरत्व में मैं होता है, इतने सारे लोग बिना किसी formal teaching या coaching के leader बन जाते हैं, हम आपके साथ कुछ ऐसी चीज़ें share कर रहे हैं, जिन पर अच्छे नेताओं को हमेशा ध्यान लगाने की जरूर ये सुनिश्चित करें कि team में सही इनसान सही रोल निभा रहे हैं, तीन, तीसरा ये पक्का करना कि आपके मनचाहे लक्षे को हासिल करने के लिए अच्छे खास पैसे और उपलब्ध संसाधन हो, चार चौथा, एक नेता के रूप में पारदर्शी होना बहुत महत्वपू लिए है, लोगों के साथ जितना हो सके, उतना इमानदार और पारदर्शी होने की कोशिश करें, बुरी खबर देते समय, स्पष्ट, सीधे और सकारात्मक रहे, परिवार और सहकर्मियों के साथ पारदर्शिता, ट्रस्ट बिल्ड करेगा और रिलेशन्स को गहरा बनाएग 5. इन दिनों कोई भी लीडर बन सकता है, फिर चाहे आप अपनी कंपनी के किसी ग्रूप को लीड कर रहे हो, आपकी टीम, आपका डिपार्टमेंट या आपकी फैमली हो, आप एक लीडर बन सकते हैं, भले ही आपके पास कोई ओफिशल लीडर्शिप रोल भी ना हो, बस आ आप अपने आजपास के लोगों के लिए एक अच्छा उदाहरण सेट कर रहे हो, और आप अपनी टीम में कई लीडर्श भी डेवलप कर सकते हैं, अध्याए 9. कॉन्फिक्ट को सुलजाना सीखें, कोई भी कॉन्फिक्ट को इंजॉई नहीं करता है, इसलिए जब भी कॉन्फिक्ट बढ़ता है, आपका ये सोचना महत्वपूर्ण है कि इसे कैसे एफेक्टिव वे से सॉल्व किया जाए, ये नियम आपके किसी के साथ झान ढूंडना है, जो लोगों के लिए काम करें, आम तोर पर कॉन्फिक्ट तब होता है, जब कोई सुनने या मदद पाने के लिए कॉन्फिक्ट कर रहा होता है, दोनों पक्षों को समझें और हर किसी को अपनी बात कहने का मौका दे, आपकी इंस्टिंक्स को जल्दी से जल्दी खत्म करने का प्रयास कर सकती हैं, लेकिन वास्तविक्ता ये है कि ये काम नहीं करेगा। दोनों साइड्स को ये फील करने की जरूरत है कि उन्हें शांत करने से पहले ठीक से सुना गया है। अगर कोई अभी भी गुस्से में है या उसके emotions लेवल हाई चल रहे हैं, तो conflicts यानी जगड़ा को हल करने के लिए थोड़ा और समय लग सकता है। अगर आप conflict का हिस्सा है, तो इसे हल करने का सबसे आसान तरीका है कि आप argument को छोड़ दें, उनके सामने surrender करें और नियंतरन वापस अपने हाथ में ले लें। बहुत सारे लोग इसे छोड़ देना चाहते हैं या fail होने की तरह देखते हैं, लेकिन असल में outcome decide करके आप situation को control कर रहे होते हैं। कभी आप लोगों के साथ conflict को आसानी से हल कर सकते हैं और कभी-कभी इसमें मेहनत लगती है, लेकिन समय और प्रयासों के साथ उचित सुनकर और mirroring करके और धैर्य के साथ आप सब ठीक कर सकते हैं, लेकिन कभी-कभी conflicts को हल नहीं किया जा सकता। अध्याय दस, लोगों के लिए प्रेरणा बने। याद रखिए कि ये सब आपके बारे में नहीं है। चाहे आप 3330 या 3 audience से बात कर रहे हैं, तो आपकी wish यही होनी चाहिए कि उन्हें inspire कैसे करें। यदि आपकी आशा उन्हें प्रेरित करने की है, तो आपका material और आपकी वितरण उनके बारे में होनी चाहिए कि किस तरह से वो grow कर सकते। बहुत से लोग अपने खुद के agenda में फस जाते हैं और खुद पर और अपने product पर ज्यादा focus करते हैं। वो भुल जाते हैं कि उनका main goal है दूसरों को कुछ sale करना, इसलिए ये important है कि आप उन पर अपना focus करें कि आपका product या आपकी। सर्विस उनकी life को कैसे बहतर बना सकती है या उनकी समस्याओं को कैसे हल कर सकती है। दयालुता बहुत महत्वपूर्ण होती है और ये लोगों को बहतर feel करवा सकती है। जरूरी नहीं है कि ये कोई बड़ी चिज हो या कोई छोटा काम, जैसे कचरे को उठाना, लोग कहीं enter कर रहे हैं, तो उनके लिए दरवाजा पकड़ना या inspire करने वाले लोगों से touch में होना बस आपको कुछ। देर के लिए अपने आप पर focus करने के बजाए किसी और पर focus करना होगा। किसी को भी आलोचना अच्छा नहीं लगती, लेकिन रचनात्मक आलोचना सुधार का एक मुख्य parameter है। फीडबैक बहुत ही महतवपूर्ण चीज है और बहुत ज्यादा जरूरी भी है। और इसके बाद फिर से एक तारीफ करें। चौथा, इशूज बताने की जगह, positivity समाधान सुझाव दे और negativity पर focus ना करें। अध्याए ग्यार, लोगों को खुश रखे, आखिरी टिप, यह है कि आपको लोगों को खुश रखने की जरूरत है। आप creative तरीकों के बारे में सोचें, जिससे आप अपनी जिंदगी के महत्वपूर्ण लोगों को surprise कर सकें और खुशी को promote कर सकें। आप अपने कर्मचारी, सहकर्मी, मित्र और परिवार पर ध्यान दें। हर दिन किसी को खुशी देने की कोशिश करें और उन्हें surprise करें। फिर चाहे वो एक छोटा सा compliment ही हो, या फिर छोटा सा मजाख ही क्यों ना हो, क्योंकि छोटी चीज़ें काफी दूर तक जाती हैं। Thank you card लिखने के बारे में सोचें। हाला कि ये old fashion है, लेकिन ये बहुत ज्यादा प्रभावशाली हो सकता है। ये शो करता है कि आप लोगों की देख भाल करते हैं और आप उनके लिए वक्त निकाल कर, बैठ कर, एक personal note लिख कर, उन्हें card भेजा है। ये सच में बहुत आसान काम है। जो वफादारी भरोसा रिष्टे बनाता है, आप छोटे और विचारशील उपहार भी भेज सकते हैं। गिफ्ट्स को बड़ा या महंगा होने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों, ये थी आज की summary audiobook, तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये summary audiobook पसंद आई होगी, और आप इसे अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। धन्यवाद।